हे गाइस मेरा नाम अबदुल राशिद और आप देख रहे हैं इंडियन बजट गेमर वेलकम आपको इंडियन पीसी वार्स एपिसोड नमबर 59 में बाइदेवे आज यहाँ पर मैं आपको सूपर इल्टीमेट सेटप दिखाने चाह रहा हूँ जहाँ पर मैं आप लोग का सेटप नहीं मैं अपना खुद का सेटप दिखाऊंगा और आप लोग को बताऊंगा अपने परसनल सेटप के बारे में तो इन्शॉर्ट आप इसे सेटप टूर 3.0 भी कह सकते हो यह सेटप जो होने वाला यह मेरा द्रीम सेटप है चैनल को बनाने से पहले मैंने इसे अपने सपने में देखा था और फानली वो सपना फूरा हो चुका है और इसका फुल क्रेड़ जाता है आप लोग को विकास आप लोग के सपोर्ट से ही मैं यहाँ पर हूँ और आप लोग की बिना मैं कुछ भी नहीं तो आप लोग को मैं यहाँ पर थैंक्स कहना चाहता हूँ फैर आप जादा दाइंग बेस नहीं करते हैं आप लोग सेट अप दूर देगो जब से पहली चीजज च्दे करते हैं तो यहाँ पर आप नोटिस करते हैं मेरे सेट वोग सेट एक डिपल मौनिटर सेटएप उस करत था फैनली मैंने अपर टिपल मौनिटर सेट अप बिल्ड करलिया है प्राब्लम यहाँ पर केवल यह थी कि प्रीवेस हेटप में दुनों ही मॉनिटर मेरे 60 Hz के थे तो यहाँ पर मुझे एक गेमिंग मॉनिटर की जुरूत थी फाइनली जो सेंटर में आप मॉनिटर देख रहे हो यह एक सैमसंग का गेमिंग मॉनिटर है जो कि आपको 144 Hz का refresh rate offer कर देता है तो अब यहाँ पर मुझे जितनी भी गेमिंग करनी होती वो मैं सेंटर वाले मॉनिटर पर ही गेमिंग करता हूँ और ट्रिपल मॉनिटर मुझे मेरे workflow में और multitasking में काफी ज़ादा help कर देता है और आप में से जो लोग क्यूरियस होंगे कि बीच वाले मॉनिटर में यह चार्ट हूँ क्या लगा हुआ है तो मैं बता दू यह नॉन वैसा माउंट है सैमसंग का मॉनिटर wall mount support नहीं कर रहा था यह वाला तो मुझे नॉन वैसा माउंट यूस करना पड़ा सैटप को थोड़ा सा और spice up करने के लिए मॉनिटर के पीचे मैंने एक RGB strip भी लगा रखी है जो कि daytime पे यह ज़ादा light में आपको दिखाई नहीं दे रही होगी लेकिन जब light कम हो जाती है जब रात में जब आप इसे देखते है न तो बहुत ही अच्छा यहाँ पर आपको C blue वाला color देखने को मिल जाता है जो कि दिखने में काफी cool लगता है और आपके eyes में बहुत चुपता भी नहीं है सैटप के side पे अगर आप देखोगे के लिए मुझे gaming chair की ज़रत थी तो यहाँ पर मैं अपने सैटप में जो gaming chair यूज़ कर रहा हूँ वो आता है pulse gaming की तरफ से 11,000 रुपए का मिलता है build quality काफी अच्छी है और ये chair जो काफी दादा comfortable भी आपको देखने को मिल जाती है बात करें वही अगर table के बारे में तो table मैं अपने previous setup से यूज़ कर रहा हूँ और आप मेंसे जिन लोगों ने मेरा setup टूर 1 भी देखा होगा तो वहाँ पर भी मैं ये table यूज़ कर रहा हूँ मैं मानता हूँ कि ये table जो वो triple monitor के हिसाफ से थोड़ी सी छोटी जरूर पढ़ रही है लेकिन मेरे room पे इतना जादा space नहीं कि यहाँ पर मैं एक बहुत बड़ी सी table ला सकूँ क्योंकि अगर मैं यहाँ पर बहुत बड़ी table लियाँगा तो मुझे room के अंदर आने जाने में काफी problem होने लगेगी और वो काफी costly भी होगी और बाकी PCVC रखने के इसाफ से मैं मानता हूँ ये table आज भी काफी capable है तो हो सकता हूँ मैं future में एक नई table ले लूँ लेकिन फिलाहल मेरी need के इसाफ से ये table perfect है अब यहाँ पर बात कर लेते peripherals के बारे में जब चार लोग बैट के movies देखें तब speaker का use हो लेकिन personally मैं movies उभी ज़्यादा देखता नहीं हो और नहीं मेरे घर पर बहुत सारे लोग रहते हैं तो most of the time मैं यहाँ पर headphone use करता हूँ इसलिए speaker पर पैसे waste करने के बजाए मैंने headphone अच्छा वाला ले लिया इस setup मैं यहाँ पर जो headphone use कर रहा हूँ वो आता है HyperX की तरफ से HyperX Alpha जो कि आपको sound quality ना next level की provide कर देता है sound quality जो यह आपको offer करता है वो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही loud है बहुत ही bass है, हालाग यह triple थोड़ा सा कम है लेकिन gaming के लिए मैं मानता हूँ यह headphone बिल्कुल perfect है बाकि अगर मैं आपको mouse के बारे में बता हूँ तो mouse मैं यहाँ पर previous setup वाला ही use कर रहा हूँ जो कि है Logitech G502 Hero previously मैंने यहाँ पर काफी सारे mouse ट्राय किये हैं अब काफी बार मैंने इसे switch करने ही कोशिच करी है लेकिन यह mouse जो आपको grip offer करता है वो बिल्कुल next level की है बाकि keyboard मैं आप पर जो use कर रहा हूँ वो आता है circle की तरफ से squadron जब यह keyboard मुझे मिला था ना तो मैंने बिल्कुल भी expect नहीं किया था यह keyboard मुझे बहुत पसंद आएगा लेकिन जैसे जैसे मैं इसे use करता गया यह keyboard मुझे बहुत पसंद आने लगा लेकिन मैं आपको बताओ यह one of the cheapest and best gaming keyboard है जो की budget segment में आता है और आपको red switches offer करता है बाकि last peripheral के बारे में बताओ जो कि है mouse pad mouse pad मैं यह आप पर use कर रहा हूँ पीसी specs के बारे में specs के बारे में अगर मैं आपको बताओ तो मैंने यहाँ पर सारी चीज़े अपग्रेड कर ली है आप चाहे processor हो, RAM हो, graphics card हो, cabinet हो even power supply और SSD तक processor के बारे में अगर मैं बताओ तो यहाँ पर मैं अपने setup में use कर रहा हूँ वो है core i9 9900K आप में से जाद तर लोग जानते होंगा कि मैं i9 यूज़ कर रहा हूँ performance wise मैं बताओ यह one of the best processor है जैसे को कि आप आज की डेट पे खरीच सकते हो for example अगर मैं आपको बताओ अगर मुझे 8 मिनिट की वीडियो रेंडर करनी होती है तो यह PC मुझे केवल धाइ मिनिट में वीडियो रेंडर करके दे देता है चुकि बहुत जादा fast है और बात आती है अगर gaming की ना तो यह दुनिया का सबसे best gaming processor है consumer grade के लिए हो सकता हो Ryzen 9 आपको इसका similar या इसे थोड़ा कम performance है लेकिन जब बात आती है best of best की Core i9 best है वहीं यहाँ पर RAM जो है वो 32GB की है previous setup में 16GB ही यूज़ कर रहा था और graphics card के बारे में अगर मैं आपको बता हूँ तो मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ RTX 2080 Ti जो की previous setup में मैं यूज़ कर रहा था वो था 2080 तो upgrade करना तो भले वर्त नहीं था लेकिन एक नए graphics card की definitely यहाँ पर मुझे ज़ड़त थी तो मैंने यहाँ पर 2080 Ti ही ले लिया तो बाप यहाँ पर यह देख सकते हूँ कि specs wise यहाँ पर काफी बड़ा upgrade है और finally मैं यहाँ यहाँ पर बेहतरीन level की gaming, editing और CPU heavy task की specie पर कर सकता हूँ और आप मेंसे जो लोग यह जानने में इंटरेसेंट है कि यहाँ पर मैं cabinet कौन सा use कर रहा हूँ तो वो है NZXT का S710i, जो मैं मानता हूँ NZXT की तरफ से one of the best cabinet है, इनका flagship cabinet है हाला कि इसकी जो price है वो काफी जादा है 16-17,000 रुपए का cable cabinet आता है, लेकिन जिस price पर आ रहा है और जो यह value आपको offer कर रहा है वो बहुत ही अच्छी है ADVN यहाँ पर मैं आपसे केवल ही कह सकता हूँ कि यह PC एक मेरा dream PC है मेरे workflow के साथ तो यह PC मेरी काफी help कर देता है, अब चाहे मुझे यहाँ पर कितनी भी heavy editing करनी हो gaming करनी हो, कुछ भी करना हो यह PC मुझे आराम से करवा देता है वैल तो यह था setup to 3.0 I hope आपको यह video अच्छा लगा होगा और नया look आपको next video में मिल जागा कि इस setup के सामने आप video कैसी दिखने वाली है अगर आपको यह video अच्छा लगा बहुत इस video को जल्दी से like करें, subscribe कर हमारे channel को कि कुम लोग लाते रहते हैं इसे daily awesome content तो हम तक देखने के लिए thank you